कहानी खरहा भाई और भेड़िया दादा, जिसे लिखा है श्यामू संन्यासी ने। दक्षिण अमेरिका के एक जंगल में खरहा भाई रहते थे। भेड़िया दादा भी उसी जंगल में रहने आए। अब दोनों की लाग डांट रहने लगी। खरा भाई को देखते ही भेड़िया दादा के मुँह में पानी आ जाता था। यही मनाते कि कब इसे दबोचूं और चटनी कर जाऊँ। लेकिन खरा भाई बड़े चतुर और चकन्ने रहते थे। अपने पर दादा की छाया न पड़ने देते। दूर से ही गंध पाकर नौ दो ग्यारह हो जाते। कभी भेड़िया दादा चकमा देकर सिर पर आ धमकते तो खरा भाई उनकी नाक के नीचे ही किसी झाड़ी में ओझल हो जाते। दादा झाड़ी सूंघते ही रह जाते और खरा भाई कोस दो कोस की खबर लाते। इसी तरह भागते छिपते खरा भाई ने शादी की और बच्चे भी हो गए। भेड़िया दादा तो घात लगाए बैठे थे, तत्काल हमला बोल दिया। भाई भोजाई तो भाग गए, लेकिन नन्हे भतीजे भतीजी दौड़ कर भी दूर न जा सके। दादा ने पकड़ा और गड़प, पकड़ा और गड़प, खा पीकर डकार ली और अपनी मांद में जाकर सो रहे। खरा भाई भोजाई बहुत रोए धोए। उनका रोना कल्पना देखकर पेड़ पौधे तक के आँसू आ गए और पहाड़ों की भी छाती पिघल गई और उनके नदी नाले बह चले। परंतु जबर पर ज़ोर कहाँ चलता, रो रुलाकर बैठे रहे। थोड़े दिनों बाद खरा भाई के यहाँ फिर बच्चे हुए। भेड़िया दादा तो टो में थे ही, जीप लपलपाते आ पहुँचे। जो पहली गत तो अब की गत। भाई भोजाई तो भाग छूटे, बच्चे बेचारे धरे गए और भेड़िया दादा के पेट में पहुँच गए। खरा भाई भोजाई इतना रोए इतना रोए कि पेड़ पौधे और पहाड़ ही नहीं, आसमान की भी छाती फट गई और नदी नालों से समंदर तक भर गया। परंतु जबर पर क्या ज़ोर चलता, रो रुलाकर बैठे रहे। थोड़े दिन बीते और खरा भाई के यहाँ फिर बच्चे हुए। भेड़े दादा तो मुँह बाएँ बैठे ही थे, बगैर बुलाए हाजिर हो गए और बच्चों को एक एक निवाले में चट कर गए। खरा भाई भोजाई ने किसी तरह भागकर अपनी जान बचाई। इस बार न खरा भाई रोए न भोजाई ने आँसू ढारे। दोनों समझ गए थे कि रोने से समंदर तो भर जाता है, परंतु मुसीबत से गला नहीं छूटता। आँसू ढारने से नहीं, उपाय करने से ही आफत विपत मिट सकती है। सो दोनों ने मंसूबा किया और इस तरह गुपचुप की हवा को भी भनक न पड़ी। अब क्या हुआ कि भेड़िया दादा तो टांग पसारे खर्राटे ही भरते रहे और इधर मजदूरों ने पेड़ काटे, बेलदारों ने तख्ते चीरे और कारीगरों ने मकान खड़ा कर दिया। अब भेड़िया दादा जमहाई लेते, आँखें मलते मौके मुकाम पर पहुँचे तो कारीगर आखिरी तख्ते जड़ रहे थे। दादा ने तीन बाँस के फासले पर खड़े होकर डपट कर पूछा, ये क्या खटर पटर कर रहे हो? कारीगरों ने वसूला तान कर जवाब दिया, आँखें कि आलू, दिखता नहीं है, खरा भाई के लिए मकान बना रहे हैं।
सुनकर bhediya dada ने बहुत दांत किटकिटाए, खूब घुर्राए, परंतु बीच में वसूला था और कारीगरों, बेलदारों और मजदूरों का जमघट था। टांगों में दुम दबाए फूंपा करते चले गए। मकान बड़ा शानदार था। शीशम के दोहरे तख्ते जड़े गए थे। फर्श के तख्तों के नीचे काफी बड़ा तलघर था। सदर दरवाजे पर सांकल, सांकल पर आगल और आगल पर चिटकनी थी। किवाड़ पर आंख झलकता छेद किया गया था। कमरे के बीचों बीच सोफा डालकर khara bhai बैठते, वर्जीनिया का खास तंबाकू भरकर पाइप सुलगाते और पांव पर पांव चढ़ाकर अखबार पढ़ते। निगाहें उठाकर आंख झलकते छेद से देखते तो ढाई कोस तक सड़क दिखती थी। आसपास देखकर इत्मीनान करने के बाद दरवाजा खोल लेते थे। जरा सा खड़का सुनते और फट से किवाड़ बंद कर लेते, खिड़कियां बंद कर लेते, बच्चों को तख्ता उठाकर तलघर में उतार देते। घर के बाहर bhediya dada थे। उनकी घुर्राहट थी, नुकीले दांत और तेज नाखून थे, परंतु घर के अंदर कोई डर नहीं था। एक दिन khara bhai ने हवा और उजाले के लिए दरवाजा खोला। बच्चे कमरे में खेल रहे थे। तभी सड़क पर शोर सुनाई दिया। khara bhai दरवाजा बंद करें, इतने में ही bhediya dada बम के गोले की तरह भागते हुए अंदर आ गए। बच्चे तत्काल फर्श का तख्ता उठाकर तलघर में कूद गए। इधर khara bhai के होश गुम, क्या करे क्या ना करे कुछ समझ में नहीं आया। bhediya dada ने जबान निकालकर हाँफते हुए कहा, khara bhai बचाओ, शिकारी कुत्ते। khara bhai की हालत सामान्य हुई। कोने में बड़ा संदूक रखा था, उसकी ओर इशारा करके बोले, दादा इसमें छिप जाओ। दादा कूदकर जैसे ही संदूक में पहुंचे, khara bhai ने धड़ाम से संदूक बंद किया और तपाक से ताला लगा दिया। फिर लपक कर दरवाजे के पल्ले भिड़ाए, सांकल पर आगल और आगल पर चिटकनी चढ़ा दी। अब आराम से बैठे पाए पी रहे हैं और अखबार पढ़ रहे हैं। पढ़ते पढ़ते कुछ सोचा और पत्नी को इशारे से पास बुलाया। दोनों ने ऐसी सलाह की कि मन की कली कली खिल गई और मुस्कुराहट नाचने लगी। संदूक में से दादा पूछते हैं, क्यों khara bhai, संकट टल गया? khara bhai ने जवाब दिया, चुप चुप दादा, कुत्ते दीवार के बाहर ही हैं। फिर khara bhai उठे, एक बरमा लिया, लगे संदूक में छेद करने। bhediya dada ने पूछा, khara bhai ये क्या कर रहे हो? khara bhai बोले, दादा संदूक के अंदर आपका दम घुट रहा होगा, हवा के लिए छेद कर रहा हूं। बड़ी मेहरबानी, वाकई दम घुट रहा है।
khara bhai मूछों में मुस्कुराए। पत्नी से कहा, चलाओ अंगीठी और धर दो पानी। खटपट सुनकर संदूक में से दादा ने पूछा, khara bhai, ये खटपट कैसी? khara bhai ने नम्रता से कहा, आपको चाय पिलाने के लिए अंगीठी जलाकर आपकी भाभी पानी उबाल रही है। bhediya dada ने कहा, बड़ी मेहरबानी, एक प्याला चाय तो नियामत है इस वक्त। khara bhai ने होठों पर उछलती खिलखिलाहट को पेट में डाल लिया और बाहें चढ़ाकर उठ बैठे। उबलते हुए पानी की केतली लेकर संदूक के छेदों पर गिराने लगे। bhediya dada की खाल जलने लगी तो कुलमुलाए, घबराकर बोले, khara bhai, ये जलन क्यों हो रही है? khara bhai ने कहा, दादा मच्छर है ना, कमबख्त बड़ा तंग करते हैं, न हो तो आप करवट बदल लें। bhediya dada की तो खाल फूंकी जा रही थी, जल्दी से करवट बदल ली। khara bhai यही चाहते थे। फिर उबलता पानी डाल दिया। bhediya dada टेह बोल गए। khara bhai भौजाई ने संदूक को हिला डुलाकर उठा गिराकर सब तरह से इत्मीनान कर लिया। सच में bhediya dada परम धाम पहुँच गए थे। उस शाम को khara bhai ने नया सूट पहना, खरा भौजाई ने नया गाउन धारण किया। सदर दरवाजा पूरा खोला गया, खिड़कियाँ सबकी सब उधार दी गई। बच्चों ने नए बाबा सूट पहने। दूर पास के सभी दोस्त यार आए। आधी रात तक खाना खिलाना चलता रहा। हँसी मजाक गपशप कह से घर आँगन गूंजता रहा। khara bhai भौजाई के बच्चे जिंदगी में पहली बार निडर होकर कमरे बरामदे और आँगन अहाते में कूदे, फांदे और किलकारियाँ लगाई।